मैंने कहा मीडिया वाले हमारे मित्र हैं, मगर मीडिया वाले हमारे मित्र नहीं है वो किसानों के मित्र नहीं है, गरीबों के नहीं है, मजदूरों के नहीं है, पिछणों के नहीं है, दलेतों के नहीं है, आदिवासियों के नहीं है, वो अधानी जी के है हैं बड़े-बड़े अरब पत्यों के हैं कभी तेज़ेश्पी जी का इंटर्वी होता है मेरा इंटर्वी होता है प्रेस कॉंफरंस होता है सवाल पूछते है उल्टे सीधे सवाल पूछते है पता नहीं आपने नरेंडर मोदी जी का इंटर्वी देखा नहीं देखा देखा उसमें उसमें उनके सामने चार चंचे बेड़ जाते हैं और फिर कहते हैं प्रधान मंत्री जी आप आम कैसे खाते हो आप काट कर खाते हो या चूस कर खाते हो उसको खाने से पहले आप धोते हो या नहीं धोते हो फिर प्रधान मंत्री जी का जवाब आता है पता नहीं सब कुछ अपने आप होता है मैं कुछ नहीं करता हूँ मुझे परमात्मा ने धर्ती पे भेजा है मिशन पे भेजा है परमात्मा ने नरेंद्र मोदी को भेजा है हम सब बायोलोजिकल लोग है नरेंद्र मोदी जी अकेले आसमान से गिरे उनको भगवान ने हिंदुस्तान में अदानी जी के लिए काम करने को भेजा है दस साल दस साल अदानी जी का काम किया एरपोर्ट पोर्ट इंफ्रस्रक्टर बिज्ली ये जो आपको बिज्ली के बिल आते हैं न हजारों रुपे के आते हैं आपको माल में क्यों आते हैं अदानी कोईला खरीता है विदेश विदेश में कोईला खरीता है जब तक कोईला यहां आता है अदानी उसकी किमत को बढ़ा देता है किमत को बढ़ा देता है दाम बढ़ा देता है और सरकार कोईले को महंगे दाम पे उसकी मदद करने के लिए खरीती है पैसा कोन देता है आप देते हो भाईयों मैंनों जी एसटी कोन देता है आप देते हो आप कोन हो 90% हिंडूस्तान के पिछडे दले आदिवाजी माइनॉर्टी गरीब जेनरल कास के लोग आप जी एसटी देते हो पैसा आपका है कर्जा माफ अदानी जैसे 22 लोगों माफ किया तो आपके पैसे से उन्हों ने उनका कर्जा माफ किया वो अदानी का पैसा नहीं है वो हिंडूस्तान के पिछडे वर्ग का दलेतों का आदिवाजीों का किसानों का मजदूरों का पैसा आप देते हो आपने ये शर्ट पहनी हुई है या आपने कितने की घरी दी हाँ आप कितने की घरी दी है पांच सो की खरी दी बाईयों और बैनों गरीब यक्ति पांच सो रुपी की शर्ट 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 आए वो उतनी ही जी एस्ट देता है जितनी अदानी देता है अगर यही शर्ट अदानी करीदेगा तो वो भी उतनी ही जी एस्ट देगा अठारा परसेंट जी एस्ट देगा जितनी इसने दी वो अरपति है उसको लागों करोन रुपे मिलते हैं इनके आमदनी हजारों रुपे में हैं और आप देखें तो सारा का सारा पैसा आपके जेब में से निकलता है महंगाई की बात करते हो ते जेज़ जी बेरुद्गारी की बात करने हैं यह है क्या यह हो क्यों रहा है क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने इन 22 लोगों को चाइना के प्रोड़क्स का ठेका दे रखा है यह आप अपना मोबाइल पर देखा है इसमें मेडे चाइना लिखा है इसको बेचता कोन है अदानी अमबानी अमबानी इस मोबाइल फोन को हिंदुस्तान में बेचता है चाइनीज माल वो यहां ब के युवाओं को नुकसान होता है चाइना का माल यहां बेचते हैं चाइना के युवाओं को फाइदा होता है अदानी अम्मानी को फाइदा होता है अच्छा नरेंद्र मोदी को क्या फाइदा मिलता है इसमें से मैं बताता हूँ चौपिस गंटा मीडिया वाले उसका चैरा दिखाते हैं तो होता क्या है नरेंद्र मोदी आपका पैसा GST का पैसा इन 22 लोगों को देते हैं इनको चाइना की कंपनियों के ठेके दे रखते हैं आप चाइना का माल खरीचते हो मेंगाई बढ़ती जाती है और नरेंद्र मोदी का चैरा ये मीडिया वाले चौपिस गंटा आपको दिखाते हैं और नरेंद्र मोदी आपका ध्यान इदर उदर करते हैं अच्छा मैं आपसे पूछना जाता हूँ जब कोई किसी का जेव काटता है कैसी किया जाता है जेव कैसे काटी जाती है एक आदमी आता है सबसे पहले ध्यान इदर उदर करता है सहीवाद दूसरा आदमी पीछे से जेव काटता है सहीवाद और तीसरा आदमी डंडा लिया खड़ा रहता है कि कोई भोटों पर मारू सही बाद, ध्यान इदर उदर करने वाला नरेंदर मोदी, जेव कातने वाला अदानी, दंडा वाला अमिच्छा और जेव किसकी तक्रिय आपकी, और आपको कहते हैं, कभी कहेंगे देखो आसमान की और देखो, नरेंदर मोदी सी प्लैन पर उड़ रहा है, फिर कहेंगे, ओ देखो देखो समूदर के नीचे चला गया, फिर आपको मीडिया दिखाएंगे पिर दिखाएंगे गंगा जी में नरेंद्र मुधी चलते हुए, तैर नहीं सकते, पहले मगरमच से लडाई के थी, मगर आप गंगा में तैर नहीं पाते हैं, कभी पाकिस्तान की बात होगी कभी चाइना की बात होगी फिर मीडिया वाले कभी आपको अमभानी जी की शाजी दिखा देंगे उसमें आठ करोड की गड़ी दिख जाएगी मगर कभी आपने गरीब व्यक्ति को मीडिया पे देखा है किसान को देखा कभी मजदूर को कभी देखा मीडिया पे सवाल में उपता यह आपका है यह नहीं बिल्कुल बिका हुआ है यह उनका है यह अब इंडिया गड़बंदन के सामने दो बड़ी समस्या है एक पहले समस्या है कि नरेंद्र मोदी जी ने अमीरों को अमीर कर दिया है 22-25 लोगों को और गरीबों को गरीब कर दिया है गरीब गरीब होते जा रहे है अमीर अमीर होते जा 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 और भाईया अगर एक करोड़ अमीर होते है या दस करोड़ अमीर होते है तो बात चल जाते है मगर हिंदुस्तान में सिर्फ 25-30 लोग है जो अरब पती है और बागी हिंदुस्तान करोणों लोग गरीबी में ठसे बड़े हुए तो एक पहली बात ये अम्याय हो जाए और दूसरी बात दूसरी मुश्किल बेरोज गरीबी एक की अमीर और खरीब अमीर होता जारहे है गरीब घरीब होता जारहे है दूसरी बेरोज गरीबी अब कॉंग्रेस पार्टी इन दोनों समस्याओं को एक छट्टे से ठीक करने जाए आप कहोगे यह होता कैसे होगा कैसे आप कहोगे कैसे हो सकता है कि आप एक काम करके इन दोनों समस्याओं को ठीक कर दो ये मैं आज आपको बताने आया हूँ सबसे पहला हमारा काम उन्होंने अरब पती बनाए हम करोनों लाग पती बनाने जा जाए और कैसे गरेंग बता रहा हूँ यहां पे हर डिस्ट्रिक्ट में, हर गाउं में हर शेहर में हिंदुस्तान के गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी किसानों के परिवार होंगे मजदूरों के परिवार होंगे पिछड़े पर, सलेत, अधिवासी, गरीब, जनरल कास, माइनूर्टी जो भी इस देश में गरीब है छोटा विया पारी गरीब ही रेकत से अगर वो नीचे है उसका नाम इस लिस्ट बे आया करोणों लोगों की लिस्ट बनेगी उसके बाद हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा करोणों महिला के नाम चुने जाएगे चार जून को इंडिया गर्बंदन की सरकार बनेगी पाँच जुलाए को करोणों परिवार सुबह उठेंगे अपना बैंक अकाउंट चेक करेंगे और बैंक अकाउंट में पाँच जुलाए को 8500 रुपे अंदर डर आप देखोगे यह क्या हुआ इंडिया गर्बंदन की सरकार ने उसको अंदर डाला जुलाए में मिलेगा अगस्ट, सतंबर अक्टूबर, नुवेंबर, डिसेंबर, जैनुरी, फेबरी चलता जाएगा खटा कट, खटा कट, खटा कट खटा कट, खटा कट मैं तो कहता हूँ यह मीडिया वाले कहेंगे यह मीडिया वाले कहेंगे जब हम पैसा देंगे मेडिया आले केंगे देखो देखो ये गरीबों की आदत बिगाड़ रहे हैं और मैं कौंगा जादा बोलोगे ना अभी एक लाग रुपए सार का दे रहे हैं दो लाग लग देंगे चुब हो जाओ तो अभी बोला हो तो पहला काम सीधा महिलाओं के गरी महिलाओं के बैंक अकाउंट में पैसे का इंजेक्शन दूसरा काम यहां पर आप नहीं हो वो थोड़ी दिर बाद में आएगा दूसरा काम यहां पर आप लोग दान उगाते हो दान उगाते हो यहां पर आपको दान के के लिए फिंदुस्तान के किसानों को दान के लिए शुकर के इन के लिए आलू के लिए सही दाप नहीं मिलता। जब आप लगा दान भीड़ना हुता है आधानी जैसे लोग मार्केट को फिक्स करके दाम को कम कर 되면 और जब आप अपना धान बेट देते हो उसको बढ़ा देते हैं तो पहले बार हिंदुस्तान की सरसार हिंदुस्तान के किसानों को बिहार के किसानों को कानूनी मिनिमम सपोर्ट प्राइस कम से कम धान धान के लिए अनाज के लिए शुगर केन के लिए देने जा रही है दूसरा काम उन्हों ने सोला लाग करोड़ रुपी कर्जा माव हम हिंदुस्तान और बिहार के किसान कार्जा माव करने जा है तो महिलाओं के जेब में पैसा किसानो को पैसा मज़दूरों को आज 250 रुपाय मिलते हैं मन्रेगा में हम 400 करने जा रे हैं करें यह क्या हो रहा है किसान को पैसे मिल रहा है महिलाओं को मिल रहा है मजदुरों को आपने दे दिया हमारा क्या होगा जो आप सुनना चाहते हो वो मैं बोलने आया हूँ तो मैं जानता हूँ मैं बोलने आया हूँ थोड़ा मैं आप में टेंशन बढ़ा रहा हूँ तो अब युवाईं के युवा कहेंगे कि हमारा क्या होगा सबसे पहले हिंदुस्तान के बेराउज़ार युवाओं को हम पहली नौकरी पक्ति का अधिकार देने जा रहे है एक साल की नौकरी मिलेगी प्राइविट सेक्टर पबिलिक सेक्टर में ह-a-l, b-h-a-l, jc companies में प्राइविट सेक्टर में सरकारी हस्पताल, सरकारी colleges, सरकारी universities में एक साल की होगी बहतरीन ट्रेनिंग मिलेगी, जॉब experience मिलेगा महीने का 8500 रुपए बैंक अकाउंट के अंदर साल का 1 लाग रुपए उसके बाद हिंदुस्तान को एक बहतरी इंट्रेंड वर्ट खोश में लेगी अब अगनी वीर की बार देखिए नरेंद्र मोदी जी जो अपने आपको देशबग कहते हैं उन्होंने सिना का अपमान किया है हिंदुस्तान के वीर जवानों का अपमान किया कैसे किया अगनी वीरो हाँ इदरो आजो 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 हाँ अगनी वीरे अगनी वीरे अगनी वीरे के लुग कि अचिक अ और कि अच कि अ अ की अ कि अ जितना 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 यह अगनिवीर है विकास कुमार आपको कैसा लगा यह अगनिवीर हो यह इनको यह स्कीम थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगा पताई क्यों क्योंकि नरेंडर मोदी ने दो तरीके के शहीद बनाए है इनको विकास कुमार को कहा जा रहा है कि तुम जाओ तुमारे दिल में देश भक्ती की भावना है तुम जाओ तुम बॉर्डर पे खड़े हो बिना ट्रेनिंग के बिना पेंशन के बिना कैंटीर और अगर तुमारे साथ कुछ होता है अगर तुम शहीद होते हो तो हिंदुस्तान की सरकार तुमारे साथ नहीं खड़ी होगी अगर तुम शहीद होते हो तुमें शहीद का दर्जा नहीं मिलेगा क्योंकि तुम अगनिवीर हो तुम नॉर्मल जवान नहीं हो बाईयों और भेनों ये सिर्फ सेना कर नहीं हर देश भक्त का अखमान है और हम इस बात को मानने के लिए त्यार नहीं है कि दो शहीद होगी एक तरीकर शहीद होगा सब को पेंचिन मिलेगी सब के परिवार की रक्षा होगी सब को कैंटीन मिलेगी और मैं आपना आश्पासाद देना चाहता हूँ और आपके माधियम से हिंदुस्तान के हरे जवान को, हरे क्योबा को, हरे का अपनिगीर को जैसे इंडिया गटबंदन की सरकार आएगी, हम अगनिवीर योड़नों को फाड़के कुड़े दान में प्रिकतेंगे। हम अगनिवीर योड़नों को इनको कहा जा रहा है, कि दो तरीके के जवान होंगे, एक अमीर घर का बेटा होगा, जिसे जवान कहा जाएगा, जिसको शहीद का दर्जा मिलेगा, और दूसरा गरीब घर का बेटा होगा, बिहार के किसान का बेटा होगा, जो सेना में जाएगा, उसको सेना से निकाल दिया जाएगा, उसको ना पेंशिन मिलेगी, ना शहीद क दर्जा मिलेगा, ना कैंटीन मिलेगी, अगर उसके साथ कुछ होता है, सरकार उसकी रक्षा नहीं करेगी हम इस बात को नहीं मानेंगे अग्दी वी रियोजना को फार के पुड़ेदा में डाले तो ये मैं आपसे कहना चाहता था 30 लाख सरकारी नोकियां है बियार के युमाओ नरेंद्र 간 मोधी जी ने इनको बहड़ा नहीं है अदानी जी का काम किया मगर जब नवक्री देने का समय आया नहीं दी जैसे हमारी सरकार बनेगी 30 लाख सरकारी नोक्रियां हम आपके हवाले कर देंगी जैसे बिहार मे ते जेसबी जी ने किया नोक्री देने का गाम किया जैसे इनू ने किया उंकल जी भाग गए गवरागाः बाग गए वेशे ही जब जिल्ली में सरसार आईगी इंडिया कट बंधन की सरसार तीस लाग सर्कारी नोक्रियां आपके हवाले कर देगी भाई और मैंनो आपरी बात और सबसे जरूरी बात ये चुनाओ सविधान का चुनाओ रहा है ये पहला चुनाओ है जहां अम्बेटकर जी के सम्विधान पर नरेंद्र मोदी, अमिट शाह बीजेपी के कार्यकरता, बीजेपी के नेता सवाल उठा रहे है उन्होंने खुल के कहा है बीजेपी के नेता उन्हें खुल के कहा है कि अगर हमारी सरकार आएगी तो हम सम्विधान को खतम कर देंगे, फाड़ के फेक देंगे BJT के नेताओं सपना मत दे को आपकी सरकार नहीं आ रही है आपकी सरकार जा रही है और मैं इस्टेट से गैरंटी दे रहा हूँ नरेन रमूदी हिंदुस्तान के प्रदान मंत्री नहीं रहेंगे क्योंकि उन्होंने युवाओं को रोजगार नहीं दिया अगनिवीर योजिवा लाए किसानों की मदद नहीं की जाती जनगर्ना पे बिलकुल चुप हो गए बाईयों और मैंनों देश में 50% पिछड़ वर गए 15% गलेट 8% आड़िवाजी हमने जाती जनगर्ना की बात उठाई हमने कहा कि जाती जनगर्ना होनी चाहिए देश को पता लगना चाहिए इस देश में पिछड़ वर के कितने लोग हैं दलिट कितने आदिवाजी कितने गरीब जनरल कास के कितने माइनोरिटी कितने हमने ये भी कहा कि सिर्फ जाती जंगरना नहीं होनी चाहिए आर्थिक सर्वे होना चाहिए और हर संस्ता का सर्वे होना चाहिए हम जानना चाहते हैं कि हिंदुस्तान की सरकार में मीडिया में जुडिशिरी में कितने पिछड़े लोग है कितने दलित हैं कितने आदिवासी हैं कितने गरीब जनरल काज के लोग हैं जैसे ही मैंने ये बात बोली नरेंद्र मोदी जी कहते हैं हिंदुस्तान में कोई जाती नहीं है हिंदुस्तान में सिर्फ दो जात है एक अमीर जात एक गरीब जात तो मोदी जी अगर हिंदुस्तान में सिर्फ दो जाते हैं तो आप होबी सी कैसे बन गए आप अपने आपको 24 गंटा होबी सी कहते हो और जब पिछड़ों की मदद करने की बात आई जाती जंगरना एकनॉमिक सर्वे संस्ताओं का सर्वे कराने की बात आई तो आप चुपो गए बाग गए और आपने कहा कि देश में कोई जाती नहीं है सिर्फ दो जाती हैं अमीर और गरी भाई और बेनों हमारी सरकार आईगी जाती जंगरना कराएंगे एकनॉमिक सर्वे होगा संस्ताओं का सर्वे होगा और ये जो 50% का रेजर्वेशन का लिमिट लगा रखा है इसको हम तोड़के फेक देगे मैं आपका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आप सब दूर दूर से आई इतने प्यार से आपने हमारी बात सुनी दिल से धन्यवाद करता हूँ और बूलियमा अगनी वीर को हम फाड़के कुरे डान में फिकते जा रहे हैं धन्यवाद केहिए